गुड मॉर्ण इस्टेंट्स कल हमने थोड़ी का पॉर्शन पूरा कर लिया था सेकिंड चेप्टर का निम्न कक्षा से उच्छ कक्षा में जाता है या उच्छ कक्षा से निम्न कक्षा में आता है तो जब निम्न से उच्छ में जाएगा तो उर्जा का असोशन करेगा उर्जा का अंतर पॉजिटिव में आएगा अंसर जब उच्छ कक्षा से निम्न कक्षा में आएगा तो उर्जा का उच्छ करेगा डेली का अंसर इसमें आएगा नेगटिव में तो धनात्मक और इनात् सरजन क्लियर है तो हमने निमेंगर पढ़ाता है कि एक रेक्टोन पांच यह दूसरे में आ रहा है तो उससी फोटोन की आवर्ती और लेम्डा की वेल्यू आप से पुछी थी उसी पैटन पर अपन एक और सवाल कर रहा है देखें इसमें एक सवाल है और सवाल यह आपके पास कि हाइड्रोजन का परवाणू है हाईलोजन का क्या है पर्माणू है एंप बराबर 4 न बराबर 2 इससे में इन क्या करता है एक नहतर है यह चिल्क कहां से और tells झार है यह हैंрिक यह न बराबर 4 से इन झुल तो आप से पुछा है कि जो उच्छ सर्जित प्रकास होगा उच्छ सर्जित क्यों होगा क्योंकि उच्छ सर्जित प्रकास की लेम्डा क्या होगा च्छ सर्जित प्रकास की लेम्डा वुच्छ है आपसे हैं चोत्थे से दूस्टे में जाए पहले आपको क्या जयाद करना पड़ेगी दोनों कोसों क मतिंबंद्ध क्या ज्याद करना पड़ेगा उर्जा का अंतर में दो पॉइंट एक एक अर्ट पॉनाका इसकी गात माइन 1 upon NF square यह इन्य वेरिकल था NI का मतलब क्या हुआ प्रारमभी कोस NF का मतलब अंतिम कोस तो सुनिए हमारे पास NI का मतलब क्या हुआ प्रारमभी कोस कोड़ सा है पहले कहा है हो चोथे में तो NI की वेल्यू की तरिया वेची आग चोथे से फाइनल तो in f u पित्री होगी कि यह वेलिू जब आप 4 नों यहा रखेंगे तो किस बाec seventeen कि उर्जा का क्या होगा है कि फॉर्जण हो गजाना आप से देली नी कुछama जूने क्या किुछ रहे है लेंडा तो formula change हो जाएगा आपने formula बढ़ा है daily बराबर h new या ऐसे भी हो सकता है daily बराबर hc upon lambda hc upon lambda यहां से रेती है lambda की value दी आपको निकाल नहीं है तो lambda बराबर क्या हो जाएगा hc upon daily यह जी मेरिकल यहां पर new हो जाएगा क्या lambda बराबर hc upon daily clear है h की value planche rank की value नियत है c कटास का वेग है वो नियत है तीरुना दसी बात daily कान्षराब यहां से जब daily कान्षराब यहां रखें तो इस negative sign को पत रखना तो आपको यह value बता रहा है कि उज़ा का क्या वां उप्सज़ लोग है clear है तो यहां से आपके पास किसकी बेदिवा जाएगी lambda clear है तो जब भी आपसे इस तरह के सवाल पोचे जाए यह एक रेक्टोन जो है वो दूसरे से चोथे में जा रहा है चोथे से पांशे में जा रहा है पांशे से दूसरे में आ रहा है आपको रगनी है फॉर्मुले इसके fix है फिर देखिए देखिए एक अलग तरीकेटा सवाल है उसे का हाइ्डोजन का तो परमाणू असा है हाइ्डोजन का तो क्या है परमाणू याज के पास हाइ्डोजन का परमाणू है और 눌러 रहा हिए और एन बनाबर एक से पहली गत्षा से हाइट्रोजन परबारु में इलेक्ट्रों को एन बराबर एक से एन बराबर कहा ले जाने है पास तक तो आवस्त कुझा में ले जाने है तूँ चाहिए लेक्ट्रों को एन बराबर एक से न परांच और निंग से जाने है पासे जाना है तो आंदर जी temporada अब शुत्र बोई लगाने आप शुत्र कैसे लगाना है बोलिए अब देखो आप से पुर्जा पहने से कहाने जाने में पांचे आप से उर्जा पूछी है तो आपको क्या ध्यान होना चीदे से कोई आप से यह कहें कि मुझे सीकर से कहा जाना है जैपुर जाना है सीकर से कहा जाना है कितने रुपे लगेंगे साब कितने रुपे लगेंगे ठीक है आप अपने गाव में आप बैठे हो और आपको क्या चीदे कि मुझे सीकर से कहा जाना है जैपुर कितने रुपे लगेंगे साब तो आप यह अंतर कैस आपको बता है गाहों से जो मैं कहां जाना है सीकर तो बस में मेरे पांच उपर लगते हैं बस में कितने रुपर लगते हैं पांच और सीकर से आपको कहां जाना है जैपूर जाना है जैपूर जाने का किराया जो है वो आपको आना चाहिए माल दीजिए कितने रुपर हैं हैं अब कोई आपसे पूछे क्यों मुझे सीकर से जैपुर जाने में कित रुपा लगते हैं। अब ये तरीका में आपको क्यों बताये हैं कि आप ये समझ सकें कि ऐसे सवालों में आपको निकालना कैसे आंसर. एक से बिले जाड़ा है कितनी इनरजी तो आप पहले कोस्त की निकालो और पांच वे कोस्त की अनरजी निकालो और दोनों का क्या प्ता लगा पता लगा कि पहले कोस्त में निकाड़ों पांचे में निकाड़ों दोनों का अनुतर बता देना इसाब इतनी इनर्जी छी क्यों कि पहले में तो बैठा यह तो इतनी इनर्जी तो उसके पास है अब पांचे में जाने लाएक एनर्जी उर्जी उसको तो वह कितनी होगी कोई कहे मेरे पास 50 उत जहपू जाना है पिचान में लगते हैं जहपूर की सीखर जहपूर की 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 के अनर्जी का क्या निकालेंगे अंतर निकालेंगे अंतर निकालेंगे अंतर उसी से निकल जाएगो देटी बराबर दो पॉइंट एक अर्ट इंट टेंट नेस्ट पाउर वाइनस एफ स्वाइनस वन अपॉर एफ स्वाइनस इसमें क्या हो रहा एनाई की वेल्यू प्रार्णभी कोश्ट कितना है देख फाइनल प्रोंस आई वो पांस हो तो आपके पास एदर्जी का डिफरे इसाज है ठीक है तो यह पैटन था इस पैटन पर अपने दो सवाज सौल कर लिए हैं आपको एनाई और एनाई और अप्षी वेल्यू धान से रखनी है उसके बाद एक अलग तरीविये का सवाज देख इसी पैटन पर इसी पैटन पर इसी हाई प्रोंस का परवाण है आप के पास हाई-टोजिन का क्या है परवाणू है पर हाई-टोजिन के परवाणू में एक लेक्ट्रोन है जो एन बराबर कहां बैठा ने को है एन बराबर दो से इलेक्ट्रोन को पूरी तरह बाहर निकालने है तूँ आवसक उर्जा कितनी होगी सवाग को समझना है हाई-टोजिन परवाणू में एक लेक्ट्रोन बैठा कहां एन बराबर दो में उस लेक्ट्रोन को पूरी तरह बाहर निकालना है पूरी तरह बाहर निकालने का मतलब है उस परमानू से उसको बाहर निकालना है पर परमानू से बाहर निकालने का मतलब हम उस लेक्ट्रोन को कहां मानेगी इन फाइन अनंत पर मानेगी और इलेक्ट्रोन की उर्जा सरवाधिक होती है कहां अनंत पर और वो कितनी होती है सुन्दी अनंत से पहले नेगटीव होती है तो देखिए हैं बद दो से पूरी तरह निकालना है कितनी अंधर जीची है वही तरीका लगा जाए आपको पूरी तरह निकालनेगा मतलब क्या हुआ कहां बेजना है इंपाइनेट में तो अंतर जीची अनंत पर एलेक्टोन की उ उर्पय चीए मेरे पस्त्र उर्पय तो कितने रुपय चीए वाई ज्यू लब दो गालेगे दूसरे कोसरे कि तבן इनर्जी चीए दोंगों का निकाल तो देखिए अब अनंत को पहले को लिख रहा हूं क्योंकि अनंत पर लेक्टों को बार बेज रहा है है तो कितने अनंत पर बेजना है चोथे से तो इनंत पर निखाला अनर्जी और चोथे कोस में एनर्जी निकाला है अब आपको बगाए इफाइन अरंथ पर एक्रों के अनर्जी निगती होती जिरो माइनस इट्टू दूसरे एक अनर्जी निकालने दूसरे इक अनर्जी के से निगत नहीं इट्टू पराबर माइनस दो कॉइंट एक इंटेश्ट तू कार माइनस 18 बोली इंट स्क्वार यहां देखें दूसरे कोस में इनर्जी जाद कर सकते हैं जो भी एनर्जी आएगी वह एनर्जी किसमें आएगी माइनस माइनस आएगी माइनस एक्स तो बस आपको करना क्या है इट्टू का आएगी माइनस एक्स जू तो बहार साइन माइनस का अन्दर का प्लस हो जाएगा तो प्लस एक्स जू यह वह एनर्जी है जो दूसरे कोस से एलेक्टों को अनंदर तक कहुँचाने के लिए उसकोती है देखें, इस स्वाल का थोड़ा साओ समझें, इसका बेसिक समझें, मैं आपसे एक हुआ हुआ, कि हीलियम परवानु आली है, हीलियम परवानु आशा है, हीलियम परवानु ने, इलेक्ट्रोन को एन बरावर तीन से उन्दे मिस्कासित करने के लिए आव से उर्जा को एक कासे का मैं वेज रहे हैं तीसरे कोश से अनन्थ पर व्यजा रहे हैं कितने प्रिवा उर्जा का नारिए टार्फ प्रिवा निखाड़ा और तीसरे कोस में इनर्जी निकालए यह पहले प्रिवाइन वाली उर्जा ज्यादा और यह जीरो तो फुर्ण। माइनस एक तरी का मतलब क्या वाट तीसरे कोट्स में निकाल ने है तो एथरी माइनस दो पॉइंट एक आप अधसी आथमाइस अधारा जैन इस्क्राइब अब की बाद क्यों क्यों कि हीलियं परमानौ के लिए जो परमानौ कर्वांग होता है वो कितना होता है दो और N कौन से कोस से बात हो रही है तीन से प्राइन बराबर क्या जाएगा यह वैलियों आप यह रख दीजिए E3 का अंसर को है वो नेगटीव है का सब्स वही बात आपको रखनी एक्स जू यह प्लस का हो जाएगा तो दो तरीके के मैंने आपको आप सवाल बताया है दो तरीके बहुत इंपोर्डेंट हैं बहुत बेसिक हैं दो तरीके कौन से हैं मैं आपको वापस से रिवाइज कर दो सवाल आप से ही पुछाज है एक लेक्टोन को दूसरे कोस से चोथे कोस में लेजाना है कितनी एनर्जी चीए तो आप क्या करें चर्वाल नथ क्याँ हैक इलेक्त्रोन की एणर्जी नियुका लेजै पहिने तो दूसरे कोस में लीकान लेजा इस शुक्त्र त्वारे फिर चो थे कोस में लेजा इस शुक्त्र मार्न करकेमे दो बार सबस्सक्राइज नहीं लगाना चाह जो तो एक बार मिला सकते हो सब्सक्राइब वहां से आप शुरू वाला और अंतिम वाले पोस्त के अंधर निकार सकते हुए इनरजी आउसे होती है अब यहां क्या कह रहा है इस वाले पैटर्न में क्या कह रहा है कि एक इलेक्ट्टोन है चोथे से अनंद में ले जाना है पूरजा बताओ तो बस बात यह है का नंध पर energy कितनी होती है जेरों तो चोथे से अनध पर ले जना है तो आप क्या करें electron के energy निकाले अनंध पर वो तो निकली यह जेरो होती है और क्या क्या माइनस ओके क्यार प्र लेंगे सवालों आप सरज सवाल पर लेते हैं panam pia on और देखें यह कह रहा है कक्सक की पहचान करो कक्सक की क्या करो पहचान के लिए आपको टरीका दिया है n बराबर 1 n बराबर 2 दूसरा है n बराबर 3 n बराबर 2 कहीं कोई रिकत नहीं है एक का मतलब क्या है बुख्य क्वांटम संख्या जो कोस की संख्या को बताती है एल क्या है दिगन्सी क्वांटम संख्या जो कोस की संख्या को बताती है तो देखिए एल का मतलब वन तो कोस तो कौन साथ पहनदा है of course, 0 का مतलब क्या होता है S, तो ये 1 S लग सकते है, N की value कितनी है? 3, N की value कितनी है, 1, N का 1 का मतलब, 3 Nevertheless, Qn क्या, 1 का मतलब P, of course, तो 3 भी लग सकते हैं, N की value 4 है, N की value 2 है, N की value 2 का मतलब, D of course, for D है, N की value 4, 3 का मतलब S की D F, तो 4 F, क्योंकि आपको पता है, L की value जब 0 होती है, 1, 2, 3 होती है, तो up cost का प्रकार को इस सा बताते हैं अपन, L की value 0 है, तो S up cost 1 है, तो P up cost 2 है, तो D up cost 3 है, तो F up cost, यह है, तो यह कक्सक की बैचान कर सकते हैं, इसका reverse नहीं हो सकता है, reverse का मतलब, आप से यह भी पूछा जा सकता है, कि 4 P कक्सक के लिए, 4 P कक्सक के लिए, 4 P कक्सक के लिए, आप सकता है, आप सकता है, तो 4 P कक्सक के लिए, आप सकता है, आप सकता है, तो 4 P कक्सक के लिए, जब N और L के मान जाएं, तो देखिए, यह तो किसका मान आता है, जब भी इस तरह का representation आता है, तो जो starting की value है, वो किसकी आती है, L और जो P उप्कोस है, उसके लिए किसकी value लिखते हैं, L की, तो L की value तो कितनी हो जायती है, 4 L की value, P उप्कोस के लिए L की value, 1, यह जब दोनों तरीके के सवाल आ सकते हैं, आप से तक्सक देकर quantum संग्या पूर सकते हैं, quantum संग्या देकर तक्सक का प्रकार पूर सकते हैं, quantum संग्या के मान मैंने आपको बताये थे, कैसे लिखते हैं, उस पर सवाल है, quantum संग्या के कोन से मान संग्या नहीं है, quantum संग्या के कोन से मान संग्या नहीं है, मान देरते हैं, देखिए, n बराबर 0, l बराबर 0, ml बराबर 0, ms बराबर 1 प्रस 2, एक ने रखता है, तीशा ले लेते हैं, n बराबर 1, l बराबर 1, ml बराबर 0, और, ms बराबर प्लस 1 बटा 2, उसके बाद, ये दो सवा देखिए, आपको पता है, आपको रूस का ज्यान है, कि क्वांटम संग्या के मान कैसे लिका ले जाते हैं, वुखे क्वांटम संग्या के मान को कैसे होते हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ये मुखे क्वांटम संग्या के मान कैसे लिकालते हैं, 0 से n-1, मतलब क्या VBL का मान N के मान के बराबर नहीं होगा उससे क्या होगा गओ माइनस N से प्लस N तर यह आपके पास N की वेखियो है तो आप उससे चुमक के quantum से क्या अगा मान निका सकते हैं minus n से सुरू कर दीजिए 0 को साविच कीजिए प्लस यह तक चुमक क्वांटम से क्या कि 2 1 possible है plus 1 by 2 and minus 1 by 2 यह rules मैंने आपको बता है अब इनको solve कीजिए n बनाबर 0 possible है जब n बनाबर 0 है n बनाबर 0 नहीं हो सकता कोई कोसी नहीं है तो उपकोस का से आएगा इसका मतलब यह मान possible है l बनाबर 0 तो possible है l बनाबर 0 possible है n बनाबर 1 n की value ती 1 है तो l की value n से में सा 1 कम तक होती है 0 से सुरू करते है तो 0 भी possible थी 1 possible नहीं है इसका मतलब यहा एक अमान पॉसिबल नहीं तो इसकर आप कौन्टम सिंत्याओं के मान कौन से संभव है कौन से संभव नहीं है के प्रस्मों को सोल कर सकते उसके बाद एक सवाद है क्या निम्न क्वांटम संभव निम्न क्वांटम संभव वाले कितने इलेक्ट्रोन होगे कितने इलेक्ट्रोन होगे जो क्वांटम से क्या आपको सवाल में दे रहा हो उससे समंदित कितने इलेक्ट्रोन होगे यह आपको पाइन करें पेरा सवाल क्या दे रहता है एन बनाबर चा और चूपती है चक्वांटम संभिया एमस की वेली दे रहती है माइनस ए गटा दू सेक्ट्रोन सवाल हमसे दे रहता है एन बनाबर ती और एन बनाबर चार है दे रहती है मतला कोन से कोस की बात हो रही है चोथे कोस की बात हो रही है तो एन बनाबर चार है तो कुल कितने लेक्टोन हो सकते है चोथे कोस में शुत्र क्या नगएगा तो एम स्क्वार पर एसे कितने evolve घ्र eter की के टो सक्षान करते हैं, आपको कैक्षक में करते हैं, आपकोम थाइसए में दो एक लिए चक्त्र सक्षकर अरगार की कटा हैं, अचीकोर में धुन स्ञक्षक कामान एक होते हैं, यह अता है V stability किज तो कक्सक कितने होएं।ra सोल। एक क्सक है हर कक्सक aurait are एक उपादए और दूसरे वाले धृटो तो निए उसरे कहा उनली वह ELEija इसके लिए माइनस एक बटा दो तो यह कह रहा है चोथे कोस में वो एक्टोन की संख्या बताई है जिने के लिए माइनस एक बटा दो की वैल्यों तो इतनी वैल्यों आगी अगला यह नहीं देता हूं तो यह कितने होते 32 अभी इसने फिक्स कर दिया कि माइनस एक बटा दो वेली होनी चाहिए चक्कन क्वांटम संख्या कामान तो कितने होके 16 है दूसरे सवार वो है सब्सक्राइब तो आज घाएगा किसमें तीसरे पोस ने होल्यों पर वो इलेक्टोन कितने है जीने की लिए लिए आप आपर गया जीने कि लोड़ा जीने के लिए वाजीन अब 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 आपकले न गहीं मतलब तो इस तरह हमने कुछ निमेरिकल्स तो आज इस क्लास पर सोल कर लिए कुछ फोड़ दिन पहले क्लास पर निमेरिकल्स पर निमेरिकल्स सोल कर लिए तो आप वाले कौल में पूछ सकते हैं ओके नेक्स प्लास में हम थर्ड चैप्र स्टार्ट करेंगी जो आबर साणी करें ओके थेंक्स डेंट्स